हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। तो चलिएगा, हमारा जो तीसरा मॉडल पेपर चल रहा है उसकी पहली क्लास अपन ने लगा लिया है, आज अपन इसकी दूसरी क्लास करने वाले हैं। तो सभी स्टूडेंट एक बार क्लास को शेयर कर दें, जितने भी आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप जितने भी है, क्लासों को शेयर कर दें अपने मित्रों फ्रेंड के पास, ताकि अपन जो क्लास है उसको आगे तक बढ़ा सकें और सभी तक अपनी क्लास को पहुंचा सकें। और आपने पीछे वाली क्लासें अटेंड नहीं की है तो इसके आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप क्लास को फॉलो कर लें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगी बेल आइकन को दबाएं। तो चलेगा, आज दूसरी क्लास रहेगी हमारी। दूसरी क्लास चलेगी चार नंबर क्वेश्चन से। तीन नंबर क्वेश्चन तक अपन ने कंप्लीट कर लिया है कि एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस का मैसा ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम क्या होता है? A is equal to B Q plus में आर होता है। अपन फॉर्मूला अच्छे से जानते हैं क्या होता है, A is equal to B Q plus में आर होता है। ये यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का फॉर्मूला होता है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में क्या करते हैं, बड़े नंबर को छोटे नंबर से डिवाइड करना होता है। तो यहां पे लिखिएगा अड़तीस हजार दो सौ बीस और यहां पे हमारे पास में है एक सौ छियानवे। क्यों लिखेंगे? क्योंकि एक सौ छियानवे है, एक सौ छियानवे है लेस देन है किससे, अड़तीस हजार दो सौ बीस से। अड़तीस हजार दो सौ बीस से लेस देन है तो अपन क्या करेंगे, इसमें डिवाइड करेंगे। अब डिवाइड करेंगे तो एक बार भाग जाएगा और ये कितना आएगा, एक सौ छियानवे। अब इसमें से छह बचेंगे बारह में से, और इधर सात बचेंगे, और सत्रह में से नौ जाएंगे तो आठ बचेंगे, और यहाँ पे बचेगा हमारे पास में एक, एक सौ छियासी, ऊपर से आ गया दो। अब अपन ये टेबल पढ़ेंगे लगभग नौ तक। कितने तक पढ़ेंगे, नौ तक पढ़ेंगे। तो ये नौ छिक्के चौवन, पांच आएगा, और नौ का मल्टीप्लाई नौ के साथ में इक्यासी, एटी वन आएगा। एटी वन प्लस में एटी सिक्स, तो यहाँ पे एट आएगा। नौ और आठ कितना हो जाएगा हमारे पास में, सत्रह, सत्रह सौ चौंसठ कितना आएगा, सत्रह सौ चौंसठ आ जाएगा। अब इसके बाद में इसमें से घटाएंगे, बारह में से चार को घटाएंगे तो आठ आ जाएगा। इधर कितना बचेगा, इधर हमारे पास में बचेगा पांच, इस साइड से आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह में से छह जाएंगे तो नौ, अट्ठानवे, ऊपर से क्या आएगा दो, नौ सौ, ठीक है। चलो ये तो दो तो आ गया, जीरो आना है हमें। अब यहाँ पे क्या आना है, जीरो आना है। अब जीरो कैसे आएगा, पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच से मल्टीप्लाई करो, करोगे तो ये पांच छह तीस, तीन पांच नौ पांच पैंतालीस और तीन अड़तालीस, आठ असल चार, और यहाँ पे पांच और चार नौ, तो ये आपके पास में कितना आएगा, पांच बार। यानी यहाँ पर एक ही टर्म में भाग पूरा पूरा चला गया, शेषफल हमारे पास में जीरो बच गया। तो अपन लिख सकते हैं कि यहाँ पे अड़तीस हजार, अड़तीस हजार दो सौ बीस is equal to एक सौ छियानवे, बी हमारे पास में क्या रहेगा एक सौ छियानवे, और क्यू क्या रहेगा एक सौ पिचानवे प्लस में जीरो। तो इसका जो मैस है एक सौ छियानवे व अड़तीस हजार, अड़तीस हजार दो सौ बीस का मैस है, या अच्छे बोल सकते हैं कितना होगा, एक सौ, एक सौ छियानवे होगा, एक सौ छियानवे होगा। दैट इज क्लियर. ये आपका, ये आपके पास में क्या आएगा, एच एफ आएगा। जहां पे शेषफल जीरो आ जाता है तो वहां पे बी का मान ही क्या होगा, इसका एच एफ होगा, समझे। अब इसके बाद में देखिएगा बहुपद छह एक्स की स्क्वायर माइनस में तीन माइनस में सात एक्स का शून्य ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन वाला थोड़ा तेज दिमाग का है, अपने से ज्यादा दिमाग का है। इसने क्या किया है, माइनस तीन को पहले लिख दिया और माइनस सात को बाद में लिख दिया। अब आप कई बच्चे ना जल्दबाजी में क्या कर देते हैं, बाहर वालों का मल्टीप्लाई छह सात बयालीस, छह सात बयालीस, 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 प्लस माइनस तीन, प्लस माइनस तीन, ऐसे सोचते रहते हैं। तो बेटा ऐसे नहीं करना है जल्दबाजी में, तो आपको क्या करना है, इसमें देखो ऐसे करना है, छह एक्स की स्क्वायर पहले मैक्सिमम पावर यानी सबसे ज्यादा पावर, फिर छोटी पावर, फिर छोटी पावर, फिर छोटी पावर, ऐसे ही इक्वेशन बनती है। तो आप यहाँ पे टू एक्स की पावर टू लिखेंगे माइनस में, फिर एक्स, सात एक्स को लिखेंगे और फिर लिखेंगे तीन, और शून्य निकालने के लिए किसी भी बहुपद को क्या करते हैं, जीरो के बराबर लिखते हैं। किसी भी बहुपद को क्या करते हैं, जीरो के बराबर लिखते हैं, फिर इसके फैक्टर करते हैं, इसके गुणनखंड करते हैं। अब इसका गुणनखंड कीजिएगा, छह तीन अठारह और नौ, नौ दूनी अठारह, और हमारे पास में फैक्टर बन जाएंगे ना। अब ऐसी दो संख्या लेके आइए जिसका मल्टीप्लाई माइनस के अठारह हो और एक्स की स्क्वायर लग जाए और जोड़ने और घटाने पे माइनस के नौ आए, तो छह माइनस के सात आए, तो छह एक्स की स्क्वायर माइनस में मैंने लिख दिया नौ एक्स और प्लस के दो एक्स माइनस के तीन is equal to zero, is equal to zero. First दो में से क्या कॉमन आएगा, तीन एक्स कॉमन आ गया, तो ये है आपके पास दो एक्स माइनस में तीन और ये प्लस का एक बच गया, तो ये आएंगे दो एक्स माइनस में तीन इज इक्वल टू जीरो। तो ये कंडीशन आएगी दो एक्स माइनस में तीन और ये आएगा तीन एक्स प्लस में एक इज इक्वल टू जीरो। तो एक बार दो एक्स माइनस में तीन इज इक्वल टू जीरो और एक बार है तीन एक्स प्लस में एक इज इक्वल टू जीरो। तो यहां से एक्स का मान कितना आएगा, माइनस के तीन बटा दो और ये प्लस का हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, अभी इस साइड से जाएगा, ये तो प्लस का हो जाएगा और ये भाग में लग जाएगा, तो x का मान आएगा तीन बटा दो और यहां से x का मान आपके पास में हो जाएगा माइनस का एक बटा तीन। तो इसके दो शून्य होंगे। अतः बहुपद के दो शून्यक, दो शून्यक, एक तो हो जाएगा माइनस का एक बटा तीन और एक हो जाएगा तीन बटा दो। इस बहुपद के शून्य क्या हो जाएंगे, माइनस का एक बटा तीन, माइनस के एक बटा तीन और प्लस के आएंगे तीन बटा दो, इसके क्या हो जाएंगे, शून्यक होंगे। अब इसका लीजिएगा आप स्क्रीनशॉट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर क्वेश्चन। एक आयताकार बाग का अर्ध परिमाप 36 मीटर है, उसकी लंबाई चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है। बाग की विमाएं, विमाएं क्या होती है, उसकी लंबाई और चौड़ाई, उसकी माप होती है उसकी विमा। आयताकार क्या होता है, जिसकी आमने सामने की भुजा बराबर हो और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो और विकर्ण लंबाई में समान हो। अब इसके बाद में आता है बेटा अर्ध परिमाप की बात आती है। अर्ध परिमाप क्या होता है, परिमाप होता है जिसके चारों ओर का रास्ता, चारों ओर का रास्ता उसका परिमाप। अर्ध परिमाप यानी उसकी एक तो साइड लंबाई ले ले और एक इसकी चौड़ाई ले ले, वो होता है अर्ध परिमाप यानी आधा भाग। अब सबसे पहले अपन को सॉल्यूशन करने के लिए मानना पड़ेगा उसकी लंबाई और चौड़ाई में हमें रिलेशन दे रखा है, उसकी लंबाई है वो चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है, तो माना आयताकार बाग की चौड़ाई, आयताकार बाग की चौड़ाई आपने x metre मान लिया, ठीक है। तो इसकी लंबाई, तो लंबाई क्या हो जाएगी, उसकी चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है, तो x plus में 4, वो भी मीटर में। आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप, परिमाप होता है 2 गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है। अर्ध परिमाप क्या आ जाएगा, आयत का, आयत का अर्ध परिमाप यानी आधा परिमाप, ये हो जाएगा 2 का भाग लगा तो 2 से 2 कट जाएगा, यानी लंबाई प्लस चौड़ाई उसका क्या हो जाएगा, अर्ध परिमाप हो जाएगा। क्वेश्चन में हमें अर्ध परिमाप कितना दे रखा है, <coughs> इसमें दे रखा है हमें 36 मीटर। लंबाई कितनी है, x प्लस में 4, x प्लस में 4 प्लस में चौड़ाई कितनी है x is equal to कितना है 36, इसको जोड़ दो, x और x कितना हो जाएगा, दो एक्स प्लस में चार इज इक्वल टू छत्तीस, तो यहां से दो एक्स इज इक्वल टू छत्तीस माइनस में चार कितना बचेगा बत्तीस, तो x का मान कितना होगा, x का मान होगा बत्तीस बटे दो, बत्तीस बटे दो यानी सोलह, सोलह मीटर। तो आपके पास में उसकी चौड़ाई कितनी आ गई, x क्या मानना था, चौड़ाई मानी थी सोलह मीटर। तो लंबाई कितनी हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी 16 प्लस 4, यानी 4 मीटर अधिक है तो 16 प्लस में 4 is equal to 20 metre. लंबाई कितनी आएगी, 20 मीटर। आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई निकालनी थी, तो आपके पास में यानी लंबाई 20 मीटर है, वह चौड़ाई, चौड़ाई कितनी है, 16 मीटर है, 16 मीटर है, या ऐसे लिखो ऐसे लिखो कोई बात नहीं, 16 मीटर ऐसे लिख दो। चौड़ाई 16 मीटर, लंबाई 20 मीटर है। पूर्ण वर्ग विधि से अगले वाला, आगे वाला क्वेश्चन है 7 नंबर, पूर्ण वर्ग विधि से कंप्लीट स्क्वायर मेथड से आपको क्या निकालना है, इस द्विघात इक्वेशन को हल करना है पूर्ण वर्ग बना के। तो पूर्ण वर्ग में तीन कंडीशन होती है। पहली कंडीशन तो ये होती है, तीन शर्त होती है। पहली शर्त तो ये कि x की स्क्वायर का गुणांक 1 करते हैं। दूसरी कंडीशन ये कि चर और अचर को अलग अलग कर दें। तीसरी कंडीशन ये कि x के गुणांक का हाफ करके उसका, आ, हाफ करके और इसका स्क्वायर दोनों तरफ जोड़ने और घटाने पे, ठीक है, ये समझे। अब इसके बाद में देखिएगा, पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई अपने आप है कि x की स्क्वायर का गुणांक 1 है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद में दूसरी कंडीशन ये है कि चर और अचर को अलग अलग करते हैं, तो यहाँ पे x की स्क्वायर प्लस में 16x प्लस में सत्तावन is equal to zero, सत्तावन is equal to zero आपको नहीं दे रखा है तो बेटा जीरो बना लेना, जीरो दिया हुआ है, जीरो आपको यहाँ पे गिवन है, का हल करो, ठीक है। अब इसके बाद में चर और अचर को अलग कर लेते हैं, तो x की स्क्वायर प्लस में 16x, यानी ये तो इसके साथ में दोनों के साथ में चर है, लेकिन अचर कौन सा है, सत्तावन है, और ये सत्तावन इस साइड में जाएगा तो माइनस के सत्तावन बन जाएगा, माइनस के सत्तावन बन जाएगा। अब हमें तीसरी कंडीशन क्या बताई जाती है कि x के गुणांक का आधा, x का गुणांक कितना है, जो x के गुणा में है वो 16, 16 का आधा कितना होता है, 16 के आधे का स्क्वायर आधा होता है 8, और 8 का स्क्वायर होता है 64, 8 का स्क्वायर होता है 64, दोनों तरफ जोड़ने पे तो दोनों तरफ जोड़ दो, x की स्क्वायर प्लस में 16x प्लस में 64 यहाँ पे जोड़ दिया और यहाँ पे दूसरी तरफ भी 64 जोड़ दिया और माइनस के सत्तावन यहाँ पे ऑलरेडी है। क्या बताया जाता है, x के गुणांक का आधा करो, उसका वर्ग दोनों तरफ जोड़ दो, आधा किया तो 8 बन गया, सोलह x का गुणांक 16, 16 का आधा 8, 8 का स्क्वायर 64 दोनों तरफ जोड़ दिया। ये क्या बन गया, ये देखो यहां पे लिखोगे x की स्क्वायर, अगर जस्ट यहां पे x की स्क्वायर के बाद में जस्ट प्लस है तो यहां पे क्या लगाओगे प्लस, अगर जस्ट माइनस है तो क्या लगाओगे माइनस, तो प्लस है तो मैंने प्लस लगा दिया। किसका स्क्वायर जोड़ा आपने, 8 का स्क्वायर जोड़ा है, 8 का होल स्क्वायर कर दो, x प्लस में 8 का होल स्क्वायर कर दो। वापिस बनाओगे a का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर प्लस टू ए बी, वापिस यही बन जाएगा, a square plus b square plus a two A B, वापिस यही कंडीशन बनेगी। और चौसठ, चौसठ में से सत्तावन को घटा दो बेटा, चार और तीन सात, कितना बचेगा, चार और तीन सात बचेगा। अब यहाँ पे देखोगे तो आपके पास में यहाँ से स्क्वायर हटाओगे, यहाँ से स्क्वायर हटाओगे तो इस पे रूट लगेगा, रूट में आएगा सात, और वो भी किसका, प्लस माइनस का, वो भी किसका आएगा, प्लस माइनस का। तो एक बार तो आप लिखोगे प्लस चिन्ह लेने पे, प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लोगे तो ये बनेगा x is equal to root में सात है और प्लस, प्लस का लिया आपने, ये प्लस का आठ है, इस साइड जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस के आठ। एक कंडीशन तो ये आएगी, एक आएगा माइनस चिन्ह, माइनस चिन्ह लेने पर, तो माइनस चिन्ह लोगे तो ये बनेगा x प्लस आठ इज इक्वल टू माइनस के रूट सात, तो ये बनेगा x is equal to minus के रूट के सात और ये बनेगा माइनस के आठ। तो माइनस मैंने कॉमन ले लिया, ये बनेगा रूट के सात प्लस में आठ, ये आपके पास में इसका क्या आ जाएगा, x के मान आ जाएगी, इसका सॉल्यूशन आ जाएगा। x का मान कितना कितना आएगा चेक कर लेते हैं बेटा एक बार, माइनस के आठ प्लस के रूट सात, ठीक है, और ये भी आपका राइट आंसर है। यहाँ पे भी माइनस मैंने दोनों से बाहर ले लिया तो प्लस के दोनों बन जाते हैं, दैट इज क्लियर। तो इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको बेटा साथ में नहीं लिखना है, इसको तो आपको एक साइड में करना है, ठीक है। अब इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, नेक्स्ट पे चलते हैं। अब देखिएगा स्टूडेंट, नेक्स्ट एट नंबर क्वेश्चन है, एक समांतर श्रेणी है, आपको गिवन है ग्यारह आठ पाँच दो इस प्रकार से घटते हुए क्रम में है, का एक पद माइनस के एक सौ पचास है का, ये आपको बताना है। अब किसी टर्म में कोई पद होता है तो काउंट करते हैं तो एक प्राकृत संख्या प्राप्त होती है, एक नेचुरल नंबर हमें प्राप्त होता है, जैसे कि पांचवां पद है, छठा पद है, सातवां पद है, आठवां पद है। ऐसे अपन कभी नहीं बोलते कि पांच पॉइंट चारवां पद है या तिरसठ पॉइंट दोवां पद है या इकसठ पॉइंट दो पद है, ऐसे नहीं बोलते। काउंट कभी, काउंटिंग कभी भी पॉइंट में नहीं होती। उसी प्रकार से नौवां क्वेश्चन भी आपको एपी से ही रिलेटिव है, एपी चैप्टर से ही है। अब देखते हैं बेटा इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अपन अगर हमारे पास में n का मान एक नेचुरल नंबर आता है तो ये इसका पद है, अन्यथा ये इसका पद नहीं है। तो यहाँ पे गिवन है आपको a का मान, a1 का मान आपको ग्यारह है, d का मान क्या होता है ए टू माइनस में ए वन होता है, ए टू का मान यहाँ पे आठ माइनस के ग्यारह है इज इक्वल टू माइनस के तीन है। माना इस आपने मान लिया कि माना हमने अनुवा पद a n is equal to minus के एक सौ पचास है। अनुवा पद ज्ञात करने का आप फॉर्मूला जानते हैं, a n is equal to होता है ए प्लस एन माइनस में वन इंटू डी। तो ए एन का मान कितना है माइनस के एक सौ पचास इज इक्वल टू ए का मान कितना है ग्यारह प्लस एन का मान आपको लेके आना है माइनस में डी का मान कितना है माइनस के तीन है।
तो ये आपके पास में माइनस के 150 आएगा और ये 11 है, अंदर गुणा करा दो, माइनस के तीन एन माइनस और माइनस प्लस के, माइनस और माइनस प्लस के कितने बनेंगे, तीन बनेंगे, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह इस साइड में लेके आओगे तो ये हो जाएगा एक सौ चौंसठ माइनस का, वो भी किसका हो जाएगा, माइनस का एक सौ चौंसठ हो जाएगा बराबर माइनस के तीन एन, माइनस से माइनस कट जाएगा, एन का मान कितना आएगा एक सौ चौंसठ बाई थ्री, एक सौ चौंसठ में तीन का भाग लगाएं, पाँच तीय पंद्रह, पाँच तीय पंद्रह, एक बचेगा चौदह, चार तीय बारह, एक बचेगा पॉइंट तीन तीन, इस प्रकार से जाएगा। तो एन का मान आपके पास में आ गया चौपन पॉइंट, एन का मान कितना आ गया चौपन पॉइंट छः छः, चौपन पॉइंट चार तिया बारह, दो बच गया बीस, चौपन पॉइंट छः छः, हाँ चौपन पॉइंट छः छः आएगा। क्या यह एक नेचुरल नंबर है? क्या चौपन पॉइंट छः छः वहां पद एक सौ पचास होगा? नहीं। लिखोगे यहां माइनस के एक सौ पचास इस एपी का पद नहीं है। यहां पे चौपन पॉइंट छः छः आ गया, यानी एन का मान एक पूर्ण संख्या प्राप्त नहीं है। ऐसे भी लिख सकते हो, यहां एन का मान एक पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए माइनस के 150 इस एपी का पद नहीं है। आगे वाला नौ नंबर क्वेश्चन, उस समांतर श्रेणी के प्रथम 22 पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें डी का मान तो सात है और बाईसवां पद कितना है, एक सौ उनचास है। अनुवा पद आपको दिया गया है और प्रथम 22 पदों का योग ज्ञात करना है आपको, ठीक है। तो आप एक फॉर्मूला जानते हैं एसएन का, मैं दोनों ही फॉर्मूले लिख देता हूं। यहां से एन पदों का योग ज्ञात करने का फॉर्मूला होता है N by two, N by two, और ये होता है two A plus two A plus ये होगा एन, एन माइनस में वन इंटू डी। एक इसका दूसरा अनदर फॉर्मूला होता है, सेम ये फॉर्मूला तो इसी से निकलता है, लेकिन एन बाई टू, यहाँ पे ए, ए प्लस में एन माइनस में डी, ये कौन सा फॉर्मूला है, ए, तो यहाँ पे ए प्लस ए अनुवा, अनुवा क्या है, अंतिम पद है, तो यहां लिखोगे यहां d is equal to सात व ए अंतिम पद, यानी अंतिम पद कौन सा है, सॉरी एक सौ उनचास है, बाईसवां पद बोले ए बाईसवां लिख दो यहाँ पे, ए बाईसवां कितना है, एक सौ उनचास है। हमें तो बाईस पदों का योग याद करना है, एन का मान यहाँ पे गिवन है, रख दो इस क्वेश्चन में, नीचे वाले फॉर्मूले में लिख दो, रखोगे तो डायरेक्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे आएगा एस बाईस इज इक्वल टू बाईस बटा दो, ए का मान कितना है ए प्रथम पद आपके पास में नहीं है क्या? हाँ बाईस प्रथम पद भी आपको लेके आना पड़ेगा। तो प्रथम पद कैसे ले, लेके आओगे? यहां से प्रथम पद निकाल लो, कोई बात नहीं। प्रथम पद मैं यहां पे निकाल लूं तो आपके पास ए बाईस को क्या लिखते हैं, ए बाईस को आप लिखते हैं ए प्लस में इक्कीस डी। तो डी का मान आपको पता है, ए बाईसवां पद आपके पास में कितना है, ए बाईसवां पद है एक सौ उनचास, एक सौ उनचास। तो यहां से कैलकुलेशन करते हैं तो आपके पास टू डी बनेगा एक सौ उनचास माइनस में ए का मान इस साइड जाएगा माइनस का हो जाएगा, और हमें तो डी का मान प्राप्त है, कोई बात नहीं, नीचे कर देता हूं मैं, यहाँ पे जगह शॉर्ट में है। तो यहां से देख लीजिएगा कि आप ए बाईस इज इक्वल टू एक सौ उनचास, ए बाईस को आप लिख सकते हैं कितना, ए प्लस में इक्कीस डी इज इक्वल टू एक सौ उनचास, एक सौ उनचास। तो ए का मान आपको लेके आना है इज इक्वल टू एक सौ उनचास माइनस में इक्कीस इंटू डी का मान है सात, इक्कीस डी का मान है सात, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास माइनस एक सौ सैंतालीस दो, तो ए का मान क्या आ गया दो। तो यहाँ पे रखोगे दो प्लस ए एन का मान एक सौ उनचास, एक सौ उनचास, इसको काट दो, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह से कट जाएगा। तो ये आपके पास में एस बाईस, प्रथम बारह पदों का योग कितना आ जाएगा, ग्यारह गुणा एक सौ पचास और एक सौ इक्यावन, एक सौ इक्यावन, तो ग्यारह एकम ग्यारह, एक बचेगा, ग्यारह पंजे पचपन और एक छप्पन, पाँच बचेगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, तो सोलह इकसठ। चेक कर लेते हैं बेटा एक बार, सोलह इकसठ यार आ गया, कहीं गड़बड़ नहीं हो जाए। सोलह इकसठ, बाईस पदों का योग कितना आएगा, सोलह इकसठ इज द राइट आंसर। सबसे पहले इस, इस फॉर्मूले से बेटा ए का मान याद कर लेना, ए का मान याद कर लेना। ए बाईस को अपन क्या लिख सकते हैं, ए प्लस में इक्कीस डी लिख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप, अब नेक्स्ट पे चलते हैं। अब चलिएगा स्टूडेंट, नेक्स्ट है टेन नंबर क्वेश्चन। दिए गए त्रिभुज एबीसी के समरूप त्रिभुज की रचना कीजिए। एबीसी एक त्रिभुज की समरूप, एक एबीसी त्रिभुज बनाना है, इसके अनदर दूसरा त्रिभुज इसके समरूप बनाना है जिसकी भुजा दिए गए त्रिभुज की संगत भुजा की क्या है, तीन बटा पांच गुणी है। एक त्रिभुज एबीसी बनाना है, न तो आपको माप दिया गया है न इसमें एंगल दिया गया। अब आपको एक अपनी मर्जी से एक लाइन खींचनी है, ए बी जो भी बी सी है जो भी है। अब सबसे पहले क्या करते हैं, ए बी एक लाइन खींची आपने, इस प्रकार से। त्रिभुज बनाने के लिए तीन बिंदु होने चाहिए, तीन बिंदु होने चाहिए। इसके लिए अपन क्या करते हैं, अब प्रकार को अपनी मर्जी से 4-5 सेंटीमीटर या इस रेखा के इक्वल खोल लेना, कम ज़्यादा खोल लेना। एक चाप लगाइएगा यहाँ पे, एक चाप यहाँ पे लगाते हैं, जो भी आपने एक चाप लगा दिया। अब प्रकार को इतना खोलना है कि ये इस चाप को काट दे, तो यहाँ से बी से एक चाप काटना है जो कि एक दूसरे को चाप काटेंगे, वहां से इसको मिला दो, वहां से इन दोनों को आपस में मिला दो, ठीक है, जो काट रहे हैं उनको। अब ये बिंदु सी दे दिया आपने। तो सबसे पहले अपन ने एक त्रिभुज ए बी सी बनाया। अब बिंदु ए से न्यून कोण बनाती हुई, न्यून कोण बनाती हुई कोई रेखा डी खींची। अब इसमें सबसे बड़ा भाग कौन सा है, पांचवा भाग है। तो अपने प्रकार की सहायता से प्रकार को लगभग एक सेंटीमीटर से कुछ ज़्यादा ओपन करके पांच चाप लगा दिए। कितने चाप लगा दिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। कितने चाप लगा दिए आपने, एक, दो, तीन, चार, पाँच। नीचे कौन सा भाग है, पाँच। तो पांचवें भाग को, पांचवें भाग को इससे मिला दो। ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया और ए फाइव हो गया। अब प्रकार को अपनी मर्जी से ओपन करके ऐसे चाप लगाओ। आपने ऐसे चाप लगा दिया। उतना ही प्रकार को खुला रख के ऊपर कौन सा भाग है, तीसरा भाग है, तो तीसरे भाग पे रख के एक चाप लगाओ, ऐसे लगा दिया। चाप की लंबाई याद कर लो, चाप की लंबाई ऐसे जहां पे काट रहा है इनको आपस में मिला दो, जहां पे काट रहा है उनको आपस में मिला दो और ये बिंदु हो जाएगा ई। ये बिंदु कौन सा हो जाएगा, ई बिंदु हो जाएगा। अब प्रकार को अपनी मर्जी से खोल के बी पे रख के, बी पे रख के एक चाप लगा दो, ऐसे रख के आपने एक चाप लगा दिया। उतना ही प्रकार को खुला रखना है, उतना ही प्रकार को खुला रखना है और आपको ऐसे एक चाप लगाना है। जितना ये चाप का लंबाई है उतना ही चाप का लंबाई यहाँ पे रखना है और इसको काटना है। ये जहां पे काट रहे हैं बेटा इसको मिला दो आपस में। कितना सुंदर बनाना, ये शायद मुझे लगता है ये पैरेलल ही आएगा। अब यहाँ पे देखो आपके पास तो प्रकार होगा तो अच्छा ही बनेगा। ये एफ बिंदु दे दिया। आप बोलोगे कि यहाँ पे ये ई एफ है ना, ई एफ है वो किसके पैरेलल रहेगा, बी सी के पैरेलल रहेगा और एंगल ए और एंगल ए क्या है, उभयनिष्ठ एंगल है, तो आप बनाएंगे कि त्रिभुज ए ई एफ समरूप है त्रिभुज ए बी सी के, ए बी सी के। तो ये त्रिभुज क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के समरूप त्रिभुज हो जाएंगे। इस प्रकार से आपको रचना भी करनी है, इसमें दो नंबर का क्वेश्चन है तो आपको इसमें रचना भी करनी पड़ेगी, ये डायग्राम ऐसे बनाना है। अब इसके बाद में देखिएगा ग्यारह नंबर है, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर भुजा वाले एक त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर इसके समरूप एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं दिए गए त्रिभुज की संगत भुजाओं की दो बटा तीन गुणी है। सबसे पहले इसमें माप दी गई है, अब आपको टेंशन नहीं लेना है कि माप नहीं दी गई सर जी अपन क्या माप लेते हैं। तो इसमें बेटा आपने बना दिया बगैर माप लिए एक एक लाइन खींचना है, फिर प्रकार को अपनी मर्जी से लगभग ये है ना रेखा आपने खींची लगभग इसके बराबर है, थोड़ा कम ज्यादा कर लो कोई बात नहीं, एक त्रिभुज बनाना है हमें तो, ठीक है, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति आपको बनाना आता है। अब इसमें हमें माप गिवन है तो सबसे बड़ी माप है वो सबसे पहले उठा लेते हैं, यानी छह सेंटीमीटर सबसे पहले उठाएंगे और एक छह सेंटीमीटर की क्या खींचेंगे, लाइन खींचेंगे, छह सेंटीमीटर की एक लाइन खींचेंगे जो कि आपने कोई नाम दे दिया ए बी, आपने कोई एक छह सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींच लिया। अब प्रकार को चार सेंटीमीटर ओपन करके एक चाप लगाएंगे ए से और प्रकार को पांच सेंटीमीटर ओपन करके चाप लगाएंगे बी से। जहां पे ये चाप काट रहे हैं उनको आपस में क्या करेंगे, मिलाएंगे। जहां पे ये चाप काटेंगे उसको बिंदु सी दे देंगे। ये दे दिया चार सेंटीमीटर और ये दे दिया पांच सेंटीमीटर, ये दे दिया आपको चार सेंटीमीटर और ये दे दिया आपको पांच सेंटीमीटर। अब इसके बाद में क्या करेंगे, ए बिंदु से, ए बिंदु से न्यून कोण बनाती हुई एक रेखा खींचोगे, कोई भी एडी खींच दिया, क्या खींच दिया आपने, एडी। अब इसमें बड़ा मान कौन सा है, तीसरा मान है, तो तीन इसके क्या करेंगे, टुकड़े करेंगे, इसके तीन टुकड़े करेंगे, तो पहला दूसरा तीन, तीन चाप लगाएंगे। नीचे कौन सा भाग है, तीसरा है, तो तीसरे भाग को इससे क्या कर देंगे, मिला देंगे। ये आपके पास में ए वन, ये आपके पास में ए टू, ये आपके पास में है ए थ्री। ए थ्री को बी से मिला देंगे। अब प्रकार को कम ज्यादा कर सकते हैं और ए थ्री पे रख के एक चाप लगाओ, उतना ही खुला रख के, ऊपर ए टू है तो ए टू से रख के एक चाप लगा दो। तो आपने यहां से रख के एक चाप लगा दिया, उतना ही प्रकार को खुला रखना है। अब आपने यहां पे रख के एक चाप लगा दिया। अब इस चाप की लंबाई ज्ञात कर लो और यहां से इस चाप की लंबाई, जहां पे ये चाप काट रहे हैं ना, जहां से ये चाप काट रहे हैं उनको आपस में क्या कर दो, मिला दो, लगभग ऐसे, ठीक है। ये थोड़ा सा कहां से मिला दिया, सॉरी, इसको इससे नहीं मिलाना, इसको ए टू से मिलाना है, इसको ए टू से मिलाना है, ठीक है। तो ये तो यहाँ पे काट रहा है और इतना प्रकार से नाप के यहाँ पे लगभग यहाँ पे आएगा और इसको इससे मिला दो, अब ये क्या है, एक दूसरे के सम, समांतर आएगी, एक दूसरे के क्या आएगी, समांतर आएगी। अब इसके बाद में प्रकार की सहायता से यहां से एक चाप लगाओगे, इसे यहां से एक चाप लगा दिया, उतना ही प्रकार को खुला रख के, उतना ही प्रकार को खुला रख के एक चाप लगाओगे ऐसे, जो कि ऐसे लगेगा। अब इस चाप की लंबाई ज्ञात कर लो, अब इस चाप की लंबाई ज्ञात कर लो। अब जहां पे ये काट रहा है ना, थोड़ा नीचे काटेगा, लगभग ये बिंदु है तो लगभग ये बिंदु काटेगा, ठीक है। अब आपने चाप ऐसे लगाया है इस प्रकार से, तो यहाँ पे इस चाप की लंबाई नापो और इस चाप की लंबाई नाप लो। अब इस बिंदु को इससे मिलाते हुए आगे बढ़ा दो, तो ये जो लाइन है आपका, ये बिंदु आपने डी ई मान लिया और ये बिंदु आप मान लिया आपने एफ। तो इसमें भी क्या है, ई एफ पैरेलल है किसके, बी सी के, एंगल ए बराबर है एंगल ए के, तो ये त्रिभुज दोनों में उभयनिष्ठ है ना, ये कौन, ये दोनों में उभयनिष्ठ है। अब इसके बाद में क्या रहेगा, अपन लिखेंगे कि त्रिभुज ए ई एफ समरूप है त्रिभुज ए बी सी के। समरूप त्रिभुज की संगत भुजाओं का रेशो क्या होगा, जैसे आपने लिख दिया ए ई अपॉन में A B is equal to A E upon में ए बी लिख दिया आपने, जैसे यहाँ पे लिख दिया ए ई अपॉन में ए बी लिख दिया, और ये लिखोगे ए सी, पहले छोटे वाला का लिख रहे हो तो ए एफ लिख दो, अपॉन में बड़ी वाली A C is equal to आपने लिख दिया ई एफ, इसके संगत भुजा कौन सी है, इसके संगत भुजा है बी सी, इसके संगत भुजा बी सी, और इसका रेशो है दो रेशो तीन, इसका रेशो क्या है, दो रेशो तीन है। दैट इज क्लियर, समझ में आया? यानी अपन ने दसवां क्वेश्चन और ग्यारहवां क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है। तो देखिएगा यहां तक आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब करते हैं अपन नेक्स्ट पे, तो अब अपन नेक्स्ट करेंगे। तो गाइज हमारे पास में ग्यारहवां क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन देखिएगा क्या आता है। बारहवां क्वेश्चन हमारे पास में है, आपको क्वेश्चन गिवन है कि यदि टेन, यदि tan A plus B is equal to root three आपको गिवन है, और टेन ए माइनस में बी, ए माइनस में बी इज इक्वल टू एक बटा रूट थ्री आपको गिवन है, तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। तो ए व बी का मान ज्ञात कीजिए। ए और बी का मान ज्ञात करना है तो कैसे करेंगे? सबसे पहले यहां से tan A, अब यह कंडीशन लिखते हैं कि आपको tan A plus B is equal to root three दिया गया है और रूट थ्री किसका मान होता है? टेन की टर्म में मैं लिखूं टेन साठ डिग्री, कितना होता है टेन साठ डिग्री, तो ये कट जाएगा पहली टर्म से, तो टेन से टेन कटेगा तो ये वैल्यू आएगी ए प्लस बी, कितना आएगा A plus B is equal to साठ डिग्री, इक्वेशन नंबर एक बनेगा, टेन से टेन हट जाएगा। इसी प्रकार से दूसरी कंडीशन से देख लो, टेन ए माइनस में बी, ए माइनस में बी इज इक्वल टू एक बटा रूट तीन किसका मान होता है? टेन तीस का मान होता है, टेन तीस का मान होता है, तो टेन से टेन हटेगा तो ये आएगा ए माइनस में बी इज इक्वल टू तीस डिग्री, इक्वेशन नंबर सेकंड। समीकरण नंबर एक और दो को जोड़ दें ताकि ये बी यहां से कैंसिल हो जाएगा, विलोपन विधि हो जाएगी, ये प्लस का है ये माइनस का है, तो लिखेंगे समीकरण नंबर एक प्लस दो करने पे, समीकरण नंबर एक प्लस दो करने पे ये हमारे पास में प्राप्त हो जाएगा, बी से तो बी हट जाएगा, ये माइनस का ये प्लस का, तो ये ए और ए कितना होगा two A is equal to साठ प्लस में तीस, साठ प्लस में तीस, ये आपके पास में नब्बे डिग्री आ जाएगा। तो ए का मान कितना प्राप्त होगा? ए का मान होगा नब्बे बटा दो, यानी आपके पास पैंतालीस डिग्री प्राप्त हो जाएगा, पैंतालीस डिग्री प्राप्त होगा ए का मान। अगर ए, ए का मान पैंतालीस डिग्री है तो एक नंबर इक्वेशन में रखेंगे, ए नंबर एक नंबर में, समीकरण नंबर एक से, समीकरण नंबर एक से अपन बी का मान कितना निकालेंगे? बी का मान आएगा साठ माइनस में ए, ए माइनस का जाएगा इस साइड में, और ए का मान कितना है पैंतालीस डिग्री है, तो आपके पास में बी का मान कितना आएगा पंद्रह डिग्री आएगा। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया क्या बताइएगा? ए और बी के मान, यानी ए का मान आपके पास में पैंतालीस डिग्री आ गया और बी का मान आपके पास में पंद्रह डिग्री आ गया। अब इसके बाद में हमारे पास में है ट्रिग्नोमेट्री का ही क्वेश्चन है, तेरह नंबर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या दिया गया है ये अच्छे से आप को कवर करना है। ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर ज्यादा हार्ड नहीं है, कई बच्चों को हार्ड लगता है, ऐसी कोई बात नहीं है। जो भी मैंने इसका कंप्लीट भी सिलेबस करवाया गया है आप देख सकते हैं। टैब पे मैंने करवाया था, ऐसे बोर्ड पे तो नहीं करवाया लेकिन टैब में मैंने करवाया है, जो डिजिटल टैब आती है ना उसमें करवाया था। अब देखिएगा आपके पास में तेरह नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह कि सिद्ध कीजिए कि आपको सिद्ध करना है, सिद्ध कीजिए कि ये आपके पास में है कॉस की पावर चार थीटा माइनस में साइन की पावर चार थीटा is equal to एक माइनस में दो साइन स्क्वायर थीटा, एक माइनस में दो साइन स्क्वायर थीटा, ये हमें सिद्ध करना है। अपन एक फॉर्मूला जानते हैं कि ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर क्या होता है। एक फॉर्मूला लिखूं मैं यहां पे, ध्यान से देखना कि ए स्क्वायर माइनस में B square is equal to होता है एक बार प्लस में और एक बार माइनस में। ये फॉर्मूला अगर अपन यूज करें तो कैसा लगेगा। अब इस कोस की पावर चार को क्या लिख सकते हैं, कोस की पावर चार को अपन लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर माइनस में साइन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर। अपन लेके चलते हैं यहां से एल एच एस साइड, क्या लेके चलते हैं, एल एच एस साइड लेके चलते हैं। तो एक बार तो इसको प्लस में लिख देते हैं, एक बार इसको माइनस में लिख देते हैं, तो क्या बनेगा, <coughs> यहां से मैं लिखूं कि प्लस में लिखेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में साइन स्क्वायर थीटा, एक बन गया, कितना बन गया, एक। और एक बार लिखना है माइनस में तो कॉस स्क्वायर थीटा माइनस में साइन स्क्वायर थीटा, तो ये तो पहली आइडेंटिटी लग गई, एक हो गया। मल्टीप्लाई में कॉस स्क्वायर थीटा, इसमें L H S, L H S side में, सॉरी एल एच एस साइड लेके चलें, आर एच एस साइड में क्या दिया गया, साइन साइन दिया गया, यानी कोस इसमें गायब है, कोस को गायब करना है, तो इसी आइडेंटिटी से कोस का मान क्या हो जाएगा, कोस, इस कोस को साइन में कन्वर्ट करेंगे तो एक माइनस में साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, माइनस में इधर आपको साइन स्क्वायर थीटा गिवन है, तो ये बन जाएगा एक माइनस में साइन स्क्वायर थीटा माइनस में sine square theta, two sine square theta, two sine square theta is equal to R H S. L H S side लेके चले हैं, आर एच एस साइड आगे। फॉर्मूला कौन सा यूज किया अपन ने, एक तो ये यूज किया अपन ने ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, एक फॉर्मूला ये यूज किया है कि अपन जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta is equal to क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta is equal to क्या होता है, एक होता है। दैट इज क्लियर. तेरह नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद में हमें चौदह नंबर क्वेश्चन में क्या निकालना है, बहुलक निकालना है। तो चौदह नंबर क्वेश्चन ज्यादा हार्ड नहीं है, बहुलक तो आप अच्छे से जानते हैं, और ये फॉर्मूले है ना, ये अच्छे से कवर कर लिया करो, फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। यानी आप क्वेश्चन का स्टार्टअप ही नहीं कर पाते हो तो आप क्या करोगे। अभी कुछ ना कुछ तो स्टार्टअप तो करना चाहिए मैथ का। मैथ में कई बच्चे बोलते हैं सर जी हमें मैथ हार्ड लगता है, कमेंट आते हैं, बेटा इतना हार्ड नहीं है। अगर आप क्वेश्चन को स्टार्ट कर लेते हो, अगर आपको जानना है दिल्ली, और आप जानते हैं कि दिल्ली की बस वहां पे लगती है, उस स्टैंड पे लगती है और वो बस जाती है, तो आप अच्छे से जा पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको पता ही नहीं कि बस कहाँ पे लगेगी, बस से जाएं या ट्रेन से जाएं, किस से जाएं, पैदल जाएं, तो नहीं जा पाओगे, ठीक है। तो वो एक कंडीशन है कि अगर आप फॉर्मूले वगैरह वगैरह इसमें कुछ बेसिक बातें हैं वो जानते हैं, फॉर्मूले जानना जरूरी है। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, इसका है निम्न आंकड़ों का बहुलक, निम्न आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए, जबकि यहाँ पे आपको अंतराल गिवन है, जबकि यहाँ पे आपको अंतराल गिवन है। तो ये देखिएगा वर्ग अंतराल यहाँ पे गिवन है और आगे आपको बारंबारता भी एफ आई का मान और वर्ग अंतराल। तो वर्ग अंतराल है जीरो से सौ तक का, सौ से दो सौ तक का, दो सौ से तीन सौ, तीन सौ से चार सौ, चार सौ से पाँच सौ और ये है पाँच सौ से छह सौ का अंतराल आपको गिवन है। आगे बारंबारता आपको गिवन है चौबीस, चालीस, तैतीस, अट्ठाईस, तीस और बाईस। हमें इसका क्या निकालना है, बहुलक निकालना है। तो बहुलक निकालने का फॉर्मूला आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा बारंबारता देखते हैं, सबसे ज्यादा इसकी बारंबारता देखते हैं। तो सबसे ज्यादा बारंबारता किसकी है, फ्रीक्वेंसी किसकी है, फ्रीक्वेंसी चालीस है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा बारंबारता चालीस है। तो यहां पे अब इसका जो फॉर्मूला होता है बहुलक का वो देख लेते हैं क्या होता है। बहुलक को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, Z is equal to L plus ये होगा एफ वन माइनस में एफ जीरो अपॉन में टू एफ वन माइनस में एफ जीरो माइनस में एफ टू इंटू एच। तो ये z is equal to क्या हो जाएगा, एल का मान। अब देख लीजिएगा एल का मान यहां पे निम्न सीमा मैं लिख देता हूं, यहां एल का मान कितना है, निम्न सीमा इसकी सौ आएगा। एफ वन का मान कितना है, चालीस है। एफ जीरो का मान कितना है, चौबीस है। एफ टू का मान कितना है, तैतीस है। एच का मान कितना है, सौ का अंतराल है तो सौ है। तो यहां पे वैल्यू रखते हैं। अब इस फॉर्मूले में अगर वैल्यू रखेंगे, एल का मान आपको गिवन है सौ आपने रख दिया, प्लस एफ वन का मान आपको पता है कितना है, चालीस है, माइनस में एफ जीरो का मान कितना है, चौबीस है, अपॉन में two F one, F one का मान चालीस, चालीस दूनी अस्सी, अस्सी माइनस में ये आएगा चौबीस माइनस में तैंतीस इंटू एच का मान कितना है, एच का मान आपको सौ पता है, ठीक। तो z is equal to सौ प्लस चौबीस, इसमें से घटाएंगे तो ये बचेगा सोलह और ये अस्सी हो जाएंगे, अस्सी यहाँ पे सात सत्ताईस, कितने हो जाएंगे सात और पाँच सत्तावन, सत्तावन घटाएंगे यानी लगभग साठ, तेईस, कितना बचेगा तेईस गुणा ये आपके पास में सौ, सोलह सौ। तो जेड का मान कितना आ जाएगा, जेड का मान आएगा जेड सौ प्लस सोलह सौ, और सोलह सौ में हमें क्या करना है, तेईस का भाग देना है, सोलह सौ में हमें तेईस का भाग देना है, तो भाग दे के देख लीजिएगा यहाँ पे कितना आएगा, सोलह सौ डिवाइड बाई तेईस, तो तेईस पंजे छः बार करेंगे, छः तीय अठारह, छः दूनी बारह, छः बार कर देंगे, छः तीय अठारह और छः दूनी बारह और एक तेरह। अब इसके बाद में और आ जाएगा क्या, और शायद नहीं आएगा, ठीक है। अब इसमें से घटाएंगे तो एक बचेगा, दो बचेगा और यहाँ पे बचेगा पाँच, पाँच में से तीन जाएंगे तो दो, बाईस, दो सौ बीस। अब कितनी बार जाएगा, अब अगर नौ बार दें तो नौ बार तो नहीं जाएगा, लेकिन आठ बार चला जाएगा या सात बार, सात बार दे के देख लो, ये हमारे पास में आ जाएगा सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, और आठ बार देंगे, आठ तीन चौबीस, आठ दूनी सोलह, आठ बार चला जाएगा, आठ तिया चौबीस, दो, आठ दूनी सोलह, सोलह और दो अठारह, चौरासी। कहीं पे कोई गड़बड़ है क्या, यहाँ पे दो बच गया, यहाँ पे दो बच गया, ठीक है, चौरासी और भी चला जाएगा भाग, दो सौ बीस है ना, नौ बार चला जाएगा, सॉरी नौ बार चला जाएगा। तो ये आपके पास में आएगा z is equal to सौ प्लस ये आएगा छः नौ पॉइंट, अब पॉइंट लग जाएगा, नौ बार जाएगा तो नौ तीय सत्ताईस, दो, नौ दूनी अठारह, अठारह और दो बीस, दो सौ सात आएंगे, दो सौ बीस में से दो सौ सात जाएंगे तो तेरह बचेगा, तेरह बचेगा, एक जीरो लग जाएगा, पॉइंट लग गया। अब ये कितना बार जाएगा, चौबीस पंजे एक सौ बीस होते हैं तो पांच बार दे दो, पाँच तीय पंद्रह, पाँच तीय पंद्रह, एक, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह आ गया लगभग, यानी आपके पास में छः नौ पॉइंट पाँच आएगा लगभग, ये भाग जाएगा। अब यहां से देखिएगा z is equal to एक सौ उनहत्तर पॉइंट पाँच, चेक कर लेते हैं इसका बहुलक कितना आएगा, चौदह नंबर क्वेश्चन का एक सौ उनहत्तर पॉइंट पाँच।
अंतराल कितने का दे रखा है आपको क्वेश्चन में, अंतराल दे रखा है आपको क्वेश्चन में शो। तो भैया इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है ना, एच का मान इसने 10 ले रखा है, वर्ग अंतराल इसने 10 ले रखा है, तो वहां पे थोड़ा चेंज कर लेना, फिर आप कमेंट करोगे कि सर जी आपने गलत करवा दिया है। तो इसमें आएगा ये 2300 है ना, 1600, 1600 बचेंगे, 1600 में अपन 23 का भाग लगाएंगे तो ये इतना आएगा। यहाँ पे 106 दे रखा है और यहाँ पे एच का मान इसने ले रखा है 10, जबकि एच का मान 10 नहीं है, एच का मान देख लो कितने कितने का अंतराल है, 100 का है, तो 100 मान लेना एच की जगह, ठीक है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, दैट इज क्लियर। इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अब अपन चलते हैं नेक्स्ट पे। अब देखिएगा स्टूडेंट, आपको ये 15 नंबर क्वेश्चन में आपको बारह प्राप्तांक दिया गया है, बारंबारता दी गई है। अब आपको यहाँ पे क्या निकालना है, माध्यक ज्ञात करना है। इस टेबल में आपको माध्यक ज्ञात करना है, माध्यक यानी कैपिटल एम ज्ञात करना है। क्वेश्चन इस प्रकार से आपको यहाँ पे गिवन है। अब इसमें 16 नंबर आपका प्रायिकता का क्वेश्चन है कि किसी परीक्षा में 100 विद्यार्थियों के द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का प्रतिशत, ये आंकड़े इस प्रकार से हैं 100 विद्यार्थियों के, यानी इसमें माध्य प्रतिशत अंक निर्धारित कीजिए। तो इसका जो समेशन आएगा, सम आएगा, वो कितना आएगा, जैसे कि अपन लिखते हैं capital N is equal to 100 आना चाहिए, यानी विद्यार्थियों की संख्या जो बारंबारता आपको दी गई है वो कितनी है, 100 है। तो सी एफ निकाल लेते हैं पहले, 14 आएगा, 14 में 16 को जोड़ेगी 30 आ जाएगा, 30 में 18 को जोड़ोगे 48 आ जाएगा, 48 में 23 को जोड़ोगे ये 50 हो जाएगा और 70 और इकहत्तर आ जाएगा, 71 में <clears throat> 8 और ये 81 और ये हमारे पास में आ जाएगा 89, 89 8 हमारे पास में हो जाएंगे 97 और ये हमारे पास में हो जाएगा 100, ये कितना हो जाएगा 100 आ जाएगा। अब माध्यक का फॉर्मूला होता है L प्लस एन बटे दो माइनस में सी एफ अपॉन में एफ इंटू एच, लेकिन एन बटा दो करते हैं, एन बटा दो यानी सौ बटे दो करेंगे तो पचास आएगा और पचास से ठीक बड़ी, ठीक बड़ी सी एफ, ठीक बड़ी सी एफ कितनी हो जाएगी, पचास से ठीक बड़ी सी एफ हो जाएगी हमारे पास में इकहत्तर, पचास से ठीक बड़ी सी एफ क्या है, इकहत्तर है। तो <coughs> अंतराल तो हमारे पास में अंतराल क्या आ जाएगा, 45 से अंतराल आएगा 45 से 50। तो यहाँ पे L का मान कितना आएगा 45 और F का मान कितना आएगा, F का मान आएगा 23, F का मान आ गया 23। H का मान देख लेते हैं कितने का अंतराल है, 5 का है, H का मान आ गया 23, ठीक है। इतनी वैल्यूज आ गई, इस फॉर्मूले में रखते हैं। M is equal to L का मान है 45 प्लस एन बटा दो यानी 50, 50, सी एफ का मान कितना आ जाएगा, इससे जस्ट पहले वाली सी एफ का मान और लिख देता हूं मैं यहाँ पे, सी एफ का मान है से ठीक बड़ी सी एफ तो ये 71 है, लेकिन इससे पहले वाली कितनी है, सी एफ का मान 48, तो ये यहाँ पे आएगा 48 अपॉन में एफ का मान कितना है 23, एच का मान कितना है 5 है। तो एम इज इक्वल टू पैंतालीस प्लस दो गुणा पाँच और पचास में से अड़तालीस जाएंगे दो, दो गुणा पाँच और ये आ जाएगा 23। एम का मान आ जाएगा 45 प्लस पाँच दूनी दस, दस बटा तेईस। तो माध्यक नि-, अब निकालेंगे, यानी 10 में 23 का भाग लगाते हैं, 10 में 23 का भाग लगाते हैं स्टूडेंट, तो हमारे पास में इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 0.4। 45 प्लस 0.4 आएगा, भाग 4 बार जाएगा, 100 हो जाएंगे ना, तो 23 चौके, ठीक है, 23 दूनी 46 और 46 दूनी 92 हो जाएंगे, तो 23 चौके 92 हो जाएंगे, तो 0.4 आगे समथिंग जाएगा, लेकिन पॉइंट के एक अंक तक निकालना है। एम का मान आ जाएगा हमारे पास में, अ, पैंतालीस पॉइंट, पैंतालीस पॉइंट चार, जो इसका माध्यक प्रतिशत है वो इतना आ जाएगा 45.4 नंबर, ठीक है। अब इसके बाद में निकालते हैं ये 16 नंबर क्वेश्चन है आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन <coughs> कि किसी कारण 12 खराब पेन 132 अच्छे पेनों में मिल गए। अब एक साइड में 132 अच्छे पेन थे, एक साइड में एक बीस, अ, बारह खराब पेन थे, कोई कारणवश मिल गए, हाथ से छूट गए, जो भी है, केवल देखकर यह पता नहीं लगाया जा सकता कि कोई पेन खराब है। अब वो दो दो रुपए वाले पेन है जिसमें साइज दिखाई नहीं देती, अब इसका अपन अंदाजा नहीं कर सकते, हाथ में लेके पता नहीं लगाया जा सकता कि ये पेन सही है या खराब है, चलाए, चलाए बगैर, ठीक है। इस मिश्रण में से एक पेन निकाला जाता है यादृच्छा, इसमें से एक पेन यादृच्छा निकाला जाता है बगैर देखे, तो इसके अच्छे प्राप्त होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। इसमें <coughs> तो सबसे पहले इसका जो कंडीशन है वो टोटल पेन लिखते हैं, सॉल्यूशन में लिखेंगे कुल पेन, कुल पेन 12 प्लस में 132 इज इक्वल टू 144, कितना आएगा 144 पेन आ जाएगा। अच्छे पेन अच्छे पेन कितने हैं? 132 व खराब पेन, और खराब पेन कितने हैं? 12। तो अच्छे पेन आने की प्रायिकता, अच्छे पेन आने की प्रायिकता को पीए से रिप्रेजेंट कर दिया। संभावित परिणाम बटे कुल संभावित परिणाम, संभव परिणाम, संभव परिणाम बटे कुल संभावित, कुल संभावित परिणाम, ये हो जाएगा हमारे पास में। संभव परिणाम कितने हैं, सही पेन कितने हैं अभी, ए, कितने गया ये 132, और कुल संभावित परिणाम है 144। इसको काटोगे किससे कट जाएगा, 12 से, 12 एकम 12, 12 एकम 12 और 12 बारी 144। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आएगा 11/12। तो आज की क्लास में अपन ने 4 नंबर क्वेश्चन से लेके 16 नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट किया है। क्लास कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर, एक एक लाइक और एक एक शेयर सभी का बनता है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगी बेल आइकन को दबाएं ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।